Hey kids, hello everyone, मैं अमीना। आज हम लोग कुछ कहानी से अपने दिन की शुरुआत करेंगे। कहानी राजा रानी की कहानी और वो राजा के शासन काल की कहानी कि किस तरह से राजा अपने प्रजा के साथ रहता था। बिल्कुल सही बच्चों की आप बचपन से ही अपने दादा दादी नाना नानी के मुँह से इन कहानियों को और इसके अलावा कई तरह की कहानियों को आप लोग सुनते आ रहे हैं। तो वैसे ही एक कहानी है जो आपके इंग्लिश डैफोडिल बुक में है, unit four A King John and the Abbot of Canterbury. और इस कहानी में एक राजा है जिसका नाम है KING JOHN और वो बहुत ही क्रूर और निर्दयी राजा है जो अपनी प्रजा का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता है, बिल्कुल भी अपनी प्र-, प्रजा की तरफ ध्यान देता ही नहीं है। और वो राजा है इंग्लैंड के। और उसके बाद इस कहानी में एक अबॉट है, अबॉट यानी पादरी, जो कि चर्च के जो प्रिस्ट होते हैं, अ, प्रिस्ट और वहाँ के धार्मिक गुरुओं को अबॉट कहते हैं, पादरी। और वे, अ, रहते थे एबी में। एबी यानी कि चर्च, चर्च से ही सटे हुए बहुत सारे ऐसे बिल्डिंग्स होते थे जहाँ पर ये अबॉट, पादरी, प्रिस्ट, ये लोग वहाँ पर रहते थे, तो उसे एबी कहते थे। और उस, और इस कहानी में है एक शेपर्ड, शेपर्ड यानी कि एक गड़ेरिया, चरवाहा। और इनका काम क्या होता था? भेड़ बकरियों की देखरेख करना। गॉट इट? और बच्चों, इस कहानी को हम लोग एक नाटक के रूप में हम लोग सुनेंगे। नाटक, प्ले, बिल्कुल सही समझा आपने। जिस तरह से आप अपने विद्यालय में कुछ वैसा प्रोग्राम होने से आप लोग अपना नाटक, कुछ स्क्रिप्ट, कुछ बच्चों के साथ मिल करके स्टेज पर जा करके परफॉर्म करते हैं ना, अपना नाटक, अपना एक्टिंग आप लोग वहाँ पर जा करके स्टेज में करते हैं। वैसा ही ये कुछ नाटक के रूप में हमारे सामने है। और अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगती है, इंटरेस्टिंग लगती है, तो फिर आप इसको अपने विद्यालय में एक नाटक के रूप में भी प्रस्तुत कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इस कहानी को शुरू करते हैं। Unit four A, King John and the Abbot of Canterbury. There was once a king of England whose name was John. एक समय की बात है, इंग्लैंड के एक राजा थे, उनका नाम था John. He was a bad king. वो एक बुरे राजा थे। For he was harsh and cruel to his people. वो बुरे थे क्योंकि वो अपने प्रजा के प्रति क्रूर और निर्दयी थे। And so long as he could have his own way, he did not care about his subjects. और बहुत ही लंबे समय से वो अपनी नीति नियम के अनुसार ही शासन करते आए थे, तो वे, वो अपनी प्रजा की ओर बिल्कुल भी ध्यान वो नहीं देते थे। नाउ अब there was in the town of Canterbury a rich old abbot, head of monks, who lived in a big house called the Abbey. वहाँ उस समय इंग्लैंड के एक शहर कंटेबरी में एक अमीर बूढ़ा अबॉट यानी कि पादरी रहता था, जो कि एक बड़े से घर में रहता था और उस घर का नाम था एबी और उसे एबी कहते थे। एबी इट मीन्स यहाँ पर बहुत बड़े एरिया में बहुत सारे बिल्डिंग्स होते थे, जैसा आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, और उसके साथ ही साथ एक गिरजाघर भी होता था। तो इसमें ही फादर, पास्टर, प्रीस्ट ये लोग वहाँ पर रहते थे। Every day a hundred noble men sat down with him to dine, while fifty brave knights in fine velvet coats and gold chain waited upon him at his table. हर दिन उस अबॉट के साथ करीबन सौ सज्जन लोग खाना खाने के लिए उसके साथ आते थे। इट मीन्स कि उससे मिलने आते थे। और उस समय ही उसके अलावा ही सौ के अलावा और पचास बहादुर सैनिक, नाइट्स यानी सैनिक, जो कि फाइन मखमल का कोट पहने हुए होते थे और बहुत सारे गोल्ड चेन पहने हुए होते थे, वो लोग अबॉट से मिलने के इंतज़ार में होते थे। इसका मतलब साफ है कि वो अबॉट जो था, वो पादरी जो था, बहुत फेमस था और उसे लोग बहुत पसंद भी करते थे, इसलिए हर दिन सौ की संख्या में लोग उससे मिलने आया करते थे। When King John heard that the abbot was living a better life than a king, जब KING JOHN ने इस बारे में सुना कि एक अबॉट, वो अबॉट राजा से अच्छा लाइफ स्पेंड कर रहा है, राजा से अच्छा लाइफ वो जी रहा है, he made up his mind to put a stop to it. अब उसने अपने दिमाग में सोच लिया कि इस चीज़ को रोका जाए, क्योंकि राजा से ज़्यादा फेमस, राजा से ज़्यादा प्रसिद्ध कोई नहीं हो सकता है, ऐसा KING JOHN का सोचना था। So he sent for the old man to come and see him. तो फिर अब उस अबॉट के पास KING JOHN ने अपने सैनिक को भेजा कि जाओ उसे मेरे कोर्ट में लेकर के आओ, मेरे राज दरबार में लेके आओ। तो बच्चों अब यहाँ से शुरू होता है सीन वन, पहला सीन, नाटक का पहला दृश्य। जो दृश्य है KING JOHN के कोर्ट का, कोर्ट यानी उसके राज दरबार का। तो वहाँ पर KING JOHN अपने सिंहासन पर अपना सोने का मुकुट पहन के बैठे हैं और उनके आसपास उनके मंत्री भी हैं। तो सामने से सैनिक अबॉट को, पादरी को लेकर के आता है KING JOHN के पास। तो KING JOHN कहते हैं, Well Father Abbot I hear that you keep a far better house than I मैंने ये सुना है फादर कि आपके पास मुझसे अच्छा घर है। यहाँ पर KING JOHN ने अबॉट को फादर कह के संबोधित किया। फादर का मतलब होता है पिताजी, यानी है ना, पापा। लेकिन यहाँ पर फादर मीन्स है चर्च में, गिरजाघर में जो प्रिस्ट होते हैं, पादरी होते हैं, उनको फादर कहते हैं, ठीक है। तो इसलिए अबॉट को फादर कह के संबोधित किया। अब उसने KING JOHN ने आगे कहा कि मैंने ये सुन रखा है कि आपके पास मुझसे अच्छा घर है। How dare you do such a thing, आपकी ऐसे हिम्मत कैसे हुई ऐसा काम करने की, यानी मुझसे अच्छा घर रखने की आपकी हिम्मत कैसे हुई। Don't you know that no one in the land should live better than the king. क्या आपको मालूम नहीं है कि राजा से अच्छा कोई भी लाइफ नहीं जी सकता है। अबॉट ने कहा, ओ किंग, ओ राजा, I beg to say that, मैं ये कहने के लिए माफ़ी माँगता हूँ, I am spending nothing but what is my own. मैं कुछ भी और खर्च नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं वही कर रहा हूँ जो मेरा अपना है, मेरा खुद का है। I hope that you will not misunderstand me for making things pleasant for my friends and the brave knights who are with me. मैं ये आशा करता हूँ कि आप मुझे गलत नहीं समझ रहे हैं कि मैं अपने दोस्तों और उन बहादुर सैनिकों के लिए सब कुछ अच्छा बनाने की कोशिश कर, करता हूँ जो मेरे साथ रहते हैं। KING JOHN ने कहा, there is no question of misunderstanding you. यहाँ पर तुम्हें गलत समझने का कुछ सवाल ही नहीं उठता है। All that there in this land is mine by right. जितना भी कुछ इस धरती पर है, इस जमीन पर यहाँ है, वो पूरे अधिकार से मेरा है, क्योंकि मैं यहाँ का राजा हूँ। And how do you dare to put me to shame by living a grander style than I. और तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई मुझसे अच्छा लाइफस्टाइल रख करके तुम मुझे शर्मिंदा करने की। यानी यहाँ पर राजा को ये फील हो रहा है कि अबॉट का वो इतना फेमस है, इतने सौ से ज़्यादा लोग उससे हर दिन मिलने आते हैं, इतना अमीर है, इतना अच्छा घर है, तो वो कहीं ना कहीं राजा को शर्मिंदा कर रहा है, ऐसा राजा सोचता था। लेकिन क्या ऐसा था? बिल्कुल भी नहीं था ऐसा। फिर आगे कहता है राजा, one would think that you were trying to be king in my place. कोई सोचेगा ऐसा देख करके कि तुम मेरी जगह पर राजा बनने की कोशिश कर रहे हो।
Abbot कहते हैं, Oh do not say so for I, please आप मेरे लिए किंग ऐसा ना कहें। KING JOHN कहते हैं, Not another word, cried the king. चिल्लाते हुए KING JOHN कहते हैं, अब एक शब्द नहीं। Your fault is plain, तुम्हारी गलती सीधी है, सामान्य है। And unless you can answer me three question, और अगर तुम मेरे तीन सवालों के जवाब नहीं दे पाए, you your head shall be cut off and all your riches shall be mine. तुम्हारा सर काट दिया जाएगा और तुम्हारी जितनी भी संपत्ति है वो सब मेरी हो जाएगी। The Abbot, Abbot कहता है, I will try to answer them, O king. ओ महान राजा, मैं उन सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा। KING JOHN कहते हैं, वेल, ठीक है तब। Then as I sit here with my crown of gold on my head, तो चूँकि मैं अपने राज सिंहासन पे यहाँ बैठा हूँ अपने सर पर सोने का मुकुट पहन के, क्राउन, क्राउन यानी बच्चों मुकुट, okay. You must tell me within a day, तुम्हें एक दिन में मुझे बताना होगा, just how long I shall live, मैं कितने दिन तक जीवित रहूँगा। ये था राजा का पहला सवाल। दूसरा सवाल, you must tell me how soon I shall ride round the whole world, और तुम्हें मुझे ये भी बताना होगा कि कितनी जल्दी मैं इस पूरी दुनिया का चक्कर लगा के आ सकता हूँ। And lastly third question, you shall tell me what I think, और तुम्हें मुझे ये भी बताना होगा कि मैं क्या सोचता हूँ। Abbot ने कहा, ओ किंग, ओ राजा, these are deep hard questions, ये बहुत ही गहरे और कठिन सवाल हैं। And I cannot answer them just now, और मैं अभी तुरंत इन सवालों के जवाब नहीं दे पाऊँगा। बट लेकिन if you give me two weeks to think about them, लेकिन आप अगर मुझे दो सप्ताह का टाइम दें इनके बारे में सोचने के लिए, किन के बारे में? उन तीन सवालों के बारे में सोचने के लिए, I will do the best that I can, मैं अपनी ओर से पूरी पूरा अच्छा देने की कोशिश करूँगा। तो KING JOHN कहते हैं, two weeks you shall have, चलो मैंने तुम्हें दो सप्ताह दे दिए। But if then you fail to answer me, लेकिन उसके बाद भी अगर तुम मेरे सवालों का जवाब देने में नाकामयाब रहे, you shall lose your head and all your land shall be mine, तुम अपना सर खो दोगे और तुम्हारा जितना भी धन संपत्ति है, जमीन जायदाद है, वो सब मेरा हो जाएगा।
इतना कह के KING JOHN ने दो सप्ताह का टाइम दे करके अबॉट को राज दरबार से भेज दिया। Then the abbot leaves the court sad and in great fear. तो अबॉट, वो पादरी, कोर्ट से निकल गया दुखी और बहुत ज़्यादा वो भयभीत था। भयभीत था वो। वाई? क्यों था? क्योंकि वो उसको डर था कि वो तीन सवालों के जवाब ना दे पाया तो वो राजा उसका सर काट देगा। He rides to the famous universities of England, the Oxford and the Cambridge, to find the answers. अब वो अपने घोड़े पर बैठ करके इंग्लैंड का फेमस यूनिवर्सिटीज़, महाविद्यालय ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज वो जाता है उन तीन सवालों के जवाब ढूँढने के लिए। But none of the wise men are able to help him. लेकिन कोई भी वहाँ का बुद्धिमान व्यक्ति उन तीन सवालों के जवाब अबॉट को नहीं दे पाते हैं। एट लास्ट, आखिरकार, sad and sorrowful, he rides towards home to bid his friends and his brave knights goodbye, for now he had less than a week to live. तो अब जब वहाँ के महाविद्यालय के बुद्धिमान लोग भी उन तीन सवालों के जवाब नहीं दे पाए तो वो हताश, दुखी हो करके, उदास हो करके वो अपने घर वापस अपने घोड़े पर बैठ करके आने लगा। और वो ये सोच रहा था कि अब मेरे पास एक सप्ताह भी नहीं है लाइफ को स्पेंड करने के लिए, यानी एक सप्ताह वही उन सवालों के जवाब ढूँढने में ही पार हो जाते हैं और अभी कुछ ही दिन बाकी रह गया था और वहाँ KING JOHN के पास जा कर के उसको तीनों सवालों के जवाब भी देने थे। तो वो सोचता है कि अब मैं घर जा कर के जो मेरे फ्रेंड्स और जो मेरे बहादुर सैनिक हैं उन लोगों को मैं अपना आखिरी गुड बाय कह के चला जाऊँगा। अब यहाँ सीन टू शुरू होता है बच्चों, इन द कंट्री साइड, यानी अब वो इंग्लैंड राज्य से, जो मेन टाउन से निकल करके आ गया अपने कंटेबरी शहर, गाँव के शहर में। हाँ, As the abbot rides up the lane which leads to his grand house, he meets his shepherd going to the fields.
तो अब वो अपने घोड़े पर सवार होकर के अपनी घर की ओर जा रहा था तो उस बीच रास्ते में उसे अपना शेपर्ड यानी कि उसे चरवाहा उसे अपना मिल जाता है जो मैदान जा रहा था अपने भेड़ बकरियों को लेकर के। तो शेपर्ड अबॉट को कहते हैं welcome home good master what news do you bring us from great King John तो आपका स्वागत है हमारे अच्छे गुरु, महान गुरु। आप KING JOHN के पास से क्या अच्छा समाचार लेके आए हैं? तो अबॉट कहता है सैड न्यूज़ सैड न्यूज़ ये बहुत ही दुखद समाचार है, बहुत ही दुखद। उसके बाद अबॉट ने सारी कहानी शेपर्ड को सुना दी कि उसके साथ क्या क्या हुआ। फिर शेपर्ड कहता है cheer up cheer up good master have you never yet heard that a fool may teach a wise man wit? I think I can help you out of your trouble. अब शेपर्ड किंग अबॉट को कहते हैं कि गुड मास्टर, अच्छे गुरु, खुश हो जाइए, खुश हो जाइए, क्योंकि क्या आपने कभी भी इस बारे में सुना नहीं है कि कभी-कभी एक मूर्ख भी बुद्धिमान व्यक्ति को चालाकी सिखाता है। मुझे लगता है मैं आपकी इस समस्या से बाहर निकलने में मदद कर सकता हूँ। तो बच्चों यहाँ पर इस लाइन में ध्यान देंगे, यहाँ पर शेपर्ड अबॉट को कहते हैं have you never yet heard that a fool may teach a wise man wit. कि फूल, फूल यहाँ पर शेपर्ड खुद को कह रहा है कि वो एक मूर्ख है क्योंकि वो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, ठीक है, और वो वाइज यानी बुद्धिमान अबॉट को कह रहा है, और विट, विट यानी चालाकी। तो वो ये कह रहा है कि एक मूर्ख, मैं अभी आपको कुछ चालाकी वाला प्लान मैं आपको बताऊंगा जो मेरे दिमाग में है, और मैं शायद हो सकता है कि इससे मैं आपको आपकी समस्या से बाहर निकाल पाऊं। तो अबॉट कहते हैं how can you help me, तुम मेरी किस तरह से मदद कर सकते हो। शेपर्ड ने कहा वेल ठीक है, you know that everybody says that I look just like you. आपको तो ये पता ही होगा कि हर कोई यही कहता है कि मैं बिल्कुल आपकी तरह दिखता हूँ। यहाँ शेपर्ड कह रहा है अबॉट को, and that I have sometimes been mistaken for you, और कई बार तो लोग ग-, लोगों को गलतफहमी हो जाती है कि मैं आप हूँ। यानी कि देखिए यहाँ पर ये शेपर्ड है और ये अबॉट है, इन दोनों का चेहरा बिल्कुल सेम है ना। तो यही बात शेपर्ड अबॉट को समझा रहा है कि सब कहते हैं कि मैं आपकी तरह दिखता हूँ और कई बार लोग गलतफहमी से मुझे आप समझ लेते हैं।
So lend me your servants and your horse and your gown and I will go up to London and see the king. If nothing else can be done, I can at least die in place of in your place. तो यहाँ पर अब शेपर्ड कह रहा है अबॉट को कि आप अपना नौकर, सर्वेंट्स और अपना घोड़ा और अपना ये गाउन, ये जो लंबा सा जो गाउन जो पहने हुए ना अबॉट, ये गाउन शेपर्ड माँगता है। आप मुझे दे दीजिए ये सब चीज़ें और मैं जाऊँगा लंदन KING JOHN से मिलने के लिए। और अगर मैं वहाँ जा कर के कुछ नहीं कर पाया तो कम से कम मैं आपकी जगह पर मर तो सकता हूँ। अबॉट ने कहा, माय गुड शेपर्ड, मेरे अच्छे चरवाहे, you are very very kind, तुम बहुत बहुत दयालु हो। And I have a mind to let you try your plan, और मुझे मन कर रहा है कि मैं भी ऐसा सोच रहा हूँ कि ठीक है, मैं तुम्हें अपना प्लान पे काम करने दूँ, but if the worst happens, लेकिन अगर बहुत बुरा हुआ तो? बहुत बुरा क्या हो सकता है? यही कि शेपर्ड का सर काट दिया जाए उस अबॉट की जगह पर। लेकिन अबॉट ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता था। उसने कहा, you shall not die for me, तुम्हें मेरी जगह मरना नहीं चाहिए, तुम्हें मेरे लिए मरना नहीं चाहिए। But I will die for myself, मैं खुद के लिए खुद ही मरूँगा। So the shepherd gets ready to go. तो अब शेपर्ड जो है चरवाहा, वो जाने के लिए तैयार हो गया। कहाँ जाने के लिए? लंदन जाने के लिए। He dresses himself with great care, अपने आप को उसने बड़ी ही सावधानी से तैयार कर लिया। Over his shepherd's coat he throws the abbot's long gown, अपना शेपर्ड का कोट के ऊपर वो अबॉट का लंबा सा गाउन वो पहन लिया, जो गाउन वो उससे मांगा था। And he borrows the abbot's cap, और वो अबॉट का कैप भी मांगा उससे। एंड गोल्डन स्टाफ, और उसकी सोने की छड़ी मांगी। Then he mounts his horse, और फिर उसके बाद वो अबॉट के घोड़े पर सवार हो गया। And with a great train of servants sets out for London, और फिर वो नौकर चाकर की लंबी रेल के साथ वो लंदन के लिए रवाना हो गया। वहाँ पर वो KING JOHN से मिलने जाता है। तो बच्चों, ये कहानी का पार्ट यहाँ तक ही है इस वीडियो में। इसके नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट सीन को हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और उसमें जानेंगे कि क्या, अ, शेपर्ड जो खुद को मूर्ख बोल रहा था, क्या वो KING JOHN के पास चालाकी से कुछ अच्छा कर पाएगा, यानी वो अपना सर को कटने से सेव कर पाएगा या नहीं? या फिर वो जब वो KING JOHN के पास पहुंचेगा तब उस समय KING JOHN उसको पहचानेंगे या नहीं, ये शेपर्ड है या फिर ABBOT? और या फिर सब ठीक भी रहा बच्चों, तो वो KING JOHN के तीन सवालों के जवाब दे पाएगा कि नहीं? तो चलिए, waiting for the next video of this story part 2, और उस पार्ट में हम लोग उन सारे सवालों के जवाब हम लोग देखेंगे क्या होता है। थैंक यू बच्चों।